ऑलराइट मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इंडिया में मुसलमानों के ऊपर बड़ा जुल्म होता है, जिसकी वजह से जो इंडिया का लेफ्ट विंग मीडिया है और बहुत सारे जो आई मीन लंडे के ह्यूमनिस्ट भी बने हुए हैं, वो कहते हैं मुसलमान बड़ा डरा हुआ है। Now again I am not saying कि ऐसा नहीं होता कि मुसलमान कभी भी विक्टिमाइज नहीं होता, विक्टिमाइज होता है। Obviously developing countries, third world countries में लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम होती है, जिसकी वजह से ह्यूमन राइट्स के अब्यूसेस भी होते हैं। लेकिन ये पिक्चर पेंट करना कि इंडिया में मुसलमान वैसे हैं जैसे पाकिस्तान में क्रिश्चियंस या हिंदूज हैं, there could not be a lie bigger than that. ऐसा नहीं है। उसकी एक बहुत बड़ी झलक जो है वो हमारी नजर के सामने से आठ मई को गुजरी। क्या हुआ जी आठ मई को, ये देखें, ये नौजवान सारे मुसलमान, ये एक AHMEDABAD MANDIR है जिसके अंदर घुस के मंदिर की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, उनकी मूर्तियां, उनके भगवान, उनके खुदाओं को तोड़ा जा रहा है। ये वो कौम है जो कहती है कि ब्लास्फेमी नहीं होनी चाहिए, देखिए हम भी आपके मजहब की इज्जत करेंगे, आप भी हमारे मजहब की इज्जत कीजिए। ये वो लोग हैं। मैं इसके, इसके क्या मुहर्रिकात हैं, ये क्यों हुआ, मैं उसके पीछे भी आपको बता देता हूँ किसने किसको उकसाया, क्या हुआ। लेकिन जरा आप ये देखें कि ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि देखें इज्जत करें रिलीजन की। हम तो लोगों के देखें जी, लोगों के मजहब की इज्जत करते हैं, हजरत ईसा की इज्जत करते हैं, वो और बात है मिर्जा गुलाम कादियानी को नंगी माँ बहन की गालियां निकालते हैं, वो और बात है। लेकिन क्रिश्चियंस की हम इज्जत करते हैं, मोसेस की इज्जत करते हैं, हम तो राम जी की भी इज्जत कर, ड्रामे, झूठ, फ्रॉड। तो ये वो लोग हैं। अच्छा जी, तो ये क्यों हुआ, ये इतने मुनाफिक लोग क्यों हैं, इसके ऊपर बात करते हैं। लेकिन आगे जाने से पहले इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, नीचे कमेंट्स में अपने ख्यालात का इजहार जरूर करें, और जो चीज़ मैं अभी आपको बताने लगा हूँ अगर कुछ मिस हो जाए तो उसके बारे में भी नीचे अपने कमेंट्स में बताइएगा कि क्या हुआ होगा। क्योंकि मैंने अभी रिपब्लिक टीवी की रिपोर्ट देखी, एक आई थिंक इंडिया टाइम्स की रिपोर्ट पढ़ी, आर्टिकल एक, एक आधा आर्टिकल पढ़ा, और जो फैक्ट्स मुझे मिले वो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। पता नहीं वो कितने सही हैं या वक्त के साथ साथ वो साबित होते हैं या नहीं होते। You can let me know in the comments below. ये तो शेयर हो गया, you can let me know in the comments below. तो चलें चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो ये अहमदाबाद में, गुजरात में ये वाकया हुआ। ये वो जगह जहां पे कहा जाता है जी मोदी जी ने बड़े मुसलमानों का कत्ल व गारत किया, ये वो वगैरह वगैरह। डरा हुआ मुसलमान, यानी अगर कोई जगह हो सकती है इंडिया में जहां पे मुसलमान बहुत डरा हुआ है तो वो या तो गुजरात है या यूपी है। यूपी में मेरा ख्याल वाकई डरा हुआ है। <laughs> वहां पे भी उनके, नहीं, वहां पे भी पथराव करते हैं, वहां पे भी वो बुलडोजर चलता है, तो वहां पे मेरा ख्याल अब जरा हम जरा उधर बात नहीं करेंगे ताकि मेरा ख्याल से थोड़ा जो ना टसल जो है, टग ऑफ वॉर जो है, बैलेंस कायम करने के लिए मेरा ख्याल वहां पे वो बैलेंस कायम हो रहा है। लेकिन गुजरात में ये वीडियो हमने जो देखी, मैं ये इसलिए इसके ऊपर हैरान हूँ। अगेन फड्डे हर जगह पे होते हैं, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में लॉ एंड ऑर्डर नहीं होता, फड्डे हर जगह पे होते हैं। लेकिन वो कौम जो हर जगह पे ये बताती है कि हम रिलीजन्स की बड़ी इज्जत करते हैं, ये वो लोग कर रहे हैं। उसकी वजह मैं आपको बल, ठहरे, बल्कि एक और आपको मजे की वीडियो दिखाता हूँ। मैं इसको इंडोर्स नहीं कर रहा, लेकिन I am just simply saying कि ये जो मुनाफिकत वाला चेहरा है, ये जो मुसलमानों को जिस तरह इन्होंने पागल बनाया, इनकी ट्रेनिंग की, उसका नतीजा क्या निकल रहा है पूरी दुनिया में। अब देखें सबसे ज्यादा ये किस पे अड़ते चिढ़ते थे कि हजरत मोहम्मद के कार्टून ना बनाएं, हमारे कुरान शरीफ की बेहुरमती ना करें, वगैरह वगैरह। इस वक्त आपको पता पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा मजाक किसका उड़ाया जाता है? Again I am not recommending that, but this is the inevitable result of their bad policies and their behaviour. वो क्या है जी? वो ये है कि सबसे ज्यादा इस वक्त जो तौहीन की जाती है, जो मजाक उड़ाया जाता है, वो हजरत मोहम्मद का उड़ाया जाता है। जो मुसलमान कहते हैं कि हमने आपकी गर्दन उड़ा देनी अगर आपने नहीं किया, तो लोग क्या करते हैं? लोग फिर उसके बदले में आके वो काम ज्यादा करते हैं। कुरान शरीफ को नहीं जलाना, मुसलमान मोमिका वो रोज, अभी फिर उसने परसों कुरान जलाया, उसको फुटबॉल खेल रहा था कुरान शरीफ के साथ, और पुलिस की मौजूदगी में कुछ नहीं कर पा रहे। वहां पे मोमिन खड़े हुए हैं, गुस्से से पागल हुए हैं, लेकिन कुछ नहीं कर पा रहे। ये देखें, अब ये अब अमेरिकी औरत है, अब ये देखें, ये अब ये मजाक बन गया कुरान शरीफ को जलाना। ये कुरान शरीफ को जला के उसका सारी दुनिया को दिखा के ये वीडियो वायरल हुई है इस वक्त, और कोई कुछ नहीं कर पा रहा। अगेन, गीता को कोई क्यों नहीं जला रहा, कन्फ्यूशियस को क्यों नहीं कोई जला रहा, बुद्धा को क्यों नहीं कोई जला रहा, क्यों नहीं उनको कोई कर रहा, उनको क्यों नहीं कोई छेड़ा? हर जगह पे यही क्यों हो रहा है? हजरत मोहम्मद और कुरान शरीफ का ही क्यों मजाक उड़ाया जा रहा है? वो इसलिए मजाक उड़ाया जा रहा है क्योंकि ये मुनाफिक कौम है। ये कहती तो है कि हम सारे मजहबों की इज्जत करते हैं, लेकिन करते किसी की इज्जत नहीं है। अभी आपको दिखाया जर्मनी में क्या किया, शरीयत मांग रहे हैं जर्मनी में। अभी मालमो स्वीडन में क्या किया, उनकी पुलिस की वैनें जला दी, उनकी गाड़ियां जला दी। एक ही कौम है जिसकी वजह से पूरी दुनिया में इनके खिलाफ नफरत फैल रही है। अब ये कहना आसान नहीं है, ओए हिंदू गंदा है, हिंदू गंदा है, या यहूदी गंदा है, यहूदी हिंदू यहूदी, पूरी दुनिया का इस, मैं आपको बता रहा हूँ थाईलैंड तक, थाईलैंड में भी उधर भी इनके साथ सख्ती हो रही है, हर जगह पे इनके साथ सख्त। लोग तंग आ गए, तंग आ रही हैं उन्होंने जो इनकी हरकतें। अब ये देखें, आते हैं इसकी वीडियो की तरफ जो AHMEDABAD MANDIR में इन्होंने किया। या तो ना वो कोई एथियस्ट कर रहे हो, जो एथियस्ट कहेंगे देखें हम तो मस्जिद के साथ भी यही करते हैं, टेम्पल्स के साथ भी यही करते हैं, चर्चेस के साथ भी करते हैं, वो भी गलत है, लेकिन अगर हो तो चलो वो अपने वर्ल्ड व्यू में कंसिस्टेंट है। ये लोग कहते हैं हम तो मजहबों की इज्जत करते हैं, क्यों ये किया? इसका पस मंजर मैं आपको ये बताऊं कि ये जहां पे मंदिर है इसके 100 मीटर के पास ही एक दरगाह भी है और केस चल रहा था। अभी 34 लोगों को गिरफ्तार किया है पुलिस ने, इन्वेस्टिगेशन अंडर वे है। Obviously I am not going to give my final conclusion on that, मैं तो ओवरऑल जो मोटी मोटी उसके ऊपर नजर रख के आपको बता सकता हूँ कि क्या हुआ। तो दोनों तरफ के लोगों को अरेस्ट किया। पुलिस का कहना यह है कि ये पिछले कुछ 2 महीनों से आपस में दोनों कम्युनिटीज के बीच में बड़ी मतभेद हो रही थी। उसकी वजह यह है कि मुसलमानों का ये कहना था कि सैफ्रोनाइजेशन, ये मुझे अब नया वर्ड पता चला, जब मैं पढ़ रहा था फिर मुझे पता चला कि दरगाह की सैफ्रोनाइजेशन, उसको हिंदू बनाया जा रहा है। For example, I don't know इसका क्या मतलब है। मुसलमान हमें पता है बड़े सख्त हैं, बड़े फंडामेंटलिस्ट हैं, रेडिकल हैं। अगर कोई मुसलमान हिंदू के मंदिर में फॉर कल्चरल अंडरस्टैंडिंग में चला जाए तो पागल हो जाते हैं। याद होगा आपको जब बिलावल भुट्टो पाक-, वो एक मंदिर में गए, पाकिस्तानी कम्युनिटी के मंदिर में गए, उन्होंने हिंदुओं का गेटअप पहना तो सारा मुल्क उनके पीछे पड़ गया, ओ ये तो हिंदू है, ये तो हिंदू है, जैसे गाली हो गई कोई। तो मुसलमान रेडिकल फंडामेंटलिस्ट हैं। तो अब इसके अंदर इस सैफरोनाइजेशन क्लेम के अंदर कितनी सच्चाई हो सकती है, your guess is as good as mine. But anyway the point is, पिछले दो महीनों से इनके बीच में आपस में फड्डे चल रहे थे और वो एक ऐसे बॉइलिंग पॉइंट पे आ गए कि मुसलमानों ने ट्रिगर पुल कर दिया। और आपको पता है फिर जब मुसलमान पागल हो जाता है, जब उसके अंदर खौफ खुदा आ जाता है, जब उसके अंदर जज्बा जिहाद आ जाता है, तो फिर वो नहीं छोड़ता किसी को, फिर वो पेल देता है। तो ये फिर वो नहीं देखता कि हैं जी हम तो लोगों को कहते हैं कि हम सारे मजहबों की धर्मों की इज्जत करते हैं, आप भी हमारी इज्जत कीजिए। नो, तब वो कहता है घोड़े दौड़ा दो, तलवारें चला दो, सर तन से जुदा। ये हुआ। अब इसका नतीजा क्या निकलेगा, अगेन I don't know क्या नतीजा निकलेगा, लेकिन इससे जो भी है, इससे एक बात साबित है, ये डरा हुआ मुसलमान नहीं है। ये डरे हुए मुसलमान की जो ड्रामेबाजियां हमारे सामने रोज चूरन बिकता है, ऐसा नहीं है। अगेन मैं ये नहीं कह रहा कि इस मतभेड़ में, इस इन दंगों में हमेशा मुसलमान ही कसूरवार होता है, मैं ये भी नहीं कह रहा, लेकिन मैं तो जो जो जैसे जैसे रिपोर्ट आएगी, अभी कल अगर कोई किसी मस्जिद के ऊपर हमला हो जाता है किसी रेडिकल हिंदू ग्रुप की तरफ से, I will report on that too. लेकिन let's just talk about this. जो भी मतभेद चल रही थी, सेफरनाइजेशन हो रही है, भाई आप इसको बातचीत के जरिए करो। आपने लोगों को इश्तियाल, ये पेंडे हैं सारे, ये जो ये कोई कोई बड़े को बड़े कोई अफलातून नहीं थे, इनको इनको बेवकूफों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाना बड़ा आसान। ओए हिंदू, हम मुसलमान हैं, हमने इनके ऊपर हजार साल हुकूमत की, ये कैसे हमारी दरगाह के अंदर सैफरॉन ला सकते हैं, चढ़ दौड़ो इनके ऊपर। वो सारे पेंडे इकट्ठे हुए, उन्होंने लाठियां पकड़ी, उन्होंने तोड़ने शुरू कर दिए। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि अब यहाँ पे हुकूमत हुमायूं की नहीं है या जहांगीर की नहीं है, अब यहाँ पे एक प्लूरलिस्टिक सेक्युलर डेमोक्रेसी जो कि leans towards liberal style democracy thanks to the founding fathers of India. और बड़ी बीमारियां हैं उसके अंदर, आई I get it, appeasement वगैरह है, I get it, लेकिन इसी तरह मुआशरे आगे चलते हैं, दरमियाना रास्ता निकाला जाता है। लेकिन बदमाशी अब उस तरह वाली नहीं चलेगी कि सिखों को जी बड़े से कॉल्ड्रन में, बड़ी हांडी में डाल के उसको उनको जिंदा जला दिया, उनकी खाल उतार दी, हिंदुओं को की खोपड़ियों के मीनार बना, अब ऐसा नहीं होगा। ये ਭੈੜੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਹੁਣ वो काम नहीं होएगा। इस वजह से फिर मतभेड़ होती है, क्योंकि इनकी जो कल्चरल एजुकेशन हुई हुई है या हिस्टोरिकल एजुकेशन हुई हुई है, वो यही हुई हुई है कि हम इनसे बरतर हैं और शक्लां ਵੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ, आम इंडियन जैसे होते हैं हम सारे वैसी शक्लें समझते अपने आप को, हम अरबी हैं, मिडल ईस्टर्न हैं, तुर्क तुर्क भी होते हैं, तुर्क इनको छितर मारेंगे काले पीलों। वो जो सुल्तान था at the time of Tipu Sultan Mysore का, जब उसने कहा कि मुझे हेल्प के लिए भेजो, उसने कहा चलो काले पीले हम तुम्हारी जंगों में क्यों आए भाई, उनको कख नहीं। लेकिन ये पता नहीं अपने आप को क्या समझ। तो solution, I do want Modi ji to win one more term, I actually really do want him to win. जैसे मैं पूरी दुनिया में इस वक्त वेस्ट में, हालांकि I am a classical liberal at heart, I value and cherish nothing more than secular liberal style democracy, but even in the West I want some conservative parties to win. I really do, because I know कि ये जो इस्लामिज्म का जो एक जिन हमारे सरों के ऊपर पूरे वेस्ट में और इंडिया में हर जगह पे जो डाल दिया गया है, इसको हटाना पड़ेगा, वरना हम सारे गए, सारे गए, वेस्ट भी गया, नारे लग रहे हैं, गोरे पागल हो रहे हैं, गोरे डर रहे हैं। तो ये I think it would be a good thing if Modi ji wins one more term and then maybe we can try to bring the pendulum back to normalcy. अगर मोमिनों को कुछ समझ आ गई, लगता है ऐसे कि बहुत सारे मुसलमान बदल भी रहे हैं, बहुत सारे मुसलमान एक्स मुस्लिम्स भी हो रहे हैं, लिबरल लिबरलाइज भी हो रहे हैं, वो होना बड़ा जरूरी है। लेकिन ये जो फंडामेंटलिज्म की जो वेव आई पोस्ट 2001 के, इसको काबू करना बहुत जरूरी है। अगर हमने इसको काबू नहीं किया तो सब कुछ हमारे हाथ से चला जाएगा और सारे बुरके पहनोगे, सारे अड़ी अड़ी दाढ़ियां रखोगे, सारे सड़कों के ऊपर छितर पड़ रहे होंगे, तुम्हें हाथ कट रहे होंगे, संसारी पत्थरबाजी हो रही होगी, सारे मारे जाएंगे, सारे रगड़े जाएंगे। इसलिए इस जानवर को काबू करना बहुत जरूरी है। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो से आपने कुछ सीखा होगा। इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, नीचे कमेंट्स अपने ख्यालात के इजहार जरूर करें। अब तक के लिए इतना, अगली वीडियो तक साइंस हाफिज।
अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल के मेंबर बनिए, पेट्रन बनिए, या फिर आप मुझे बाय मी या कॉफ़ी में भी सपोर्ट कर सकते हैं।